All India Motor Transport का बड़ा बयान आया है और कहा कि हमने तो किया ही नहीं हर्ताल का अबभाँन बड़ी खबर ग्री मंतराले में बैठक चल रही है और All India Motor Transport Congress के जो प्रतिनिदी है उनके साथ भी मंतराले में बैठक चल रही है ग्री सचिफ के साथ वो ये लोग बैठक कर रहे हैं लेकिन बैठक से पहले All India Motor Transport का ये बड़ा बयान है जहां वो कह रहे हैं कि हमने हर्ताल का आबभाँन किया ही नहीं सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आपको बतारे हैं कि बैठक से पहले All India Motor Transport ने ये बड़ा बयान देते वे कहा है कि हमने तो हर्ताल बुलाई ही नहीं तो हर्ताल को लेकर हाई कोर्ट का सक्त रवया देखने को बिला कोर्ट ने हर्ताल खत्म कराने के लिए सरकार को निर्देश दिये हैं जबलपूर हाई कोट ने ये सक्त रवाया दिखाते हुए हर्टाल को तुरंथी खत्म कराने के लिए सरकार को निर्देश दिये हैं ट्रक और बस ट्राइवर्स की हर्टाल के खिलाब यार्चिका यहां लगाए गई थी सरकार को निर्देश दिये है विधारा 5 में सरकार को पावर है कि आवस्थेक बस्तियों को सब्सक्राइब करें कि किसी भी इसकता बस्तियों को का प्रभावित ना हो प्राप्त हो सके इसके लिए कारवाई सुष्चित की जाएगी तो हरताल को अवैद गोस्त करके सब्सक्राइब करने वालों कि तो एक तरफ कोड भी हरताल को लेकर सकत है तो वहीं सीम ने भी हरताल पर अधिकारों के के भी आदेश दिये हैं ले ट्रांस्पोर्टर्स की हर्ताल पर से ये में जो बैठक ली है उसकी दस्वीर आप देख रहे हैं सीम काफी सक्त हैं सीम ने कहा कि किसी भी सामान के दिक्कत नहीं होनी चाहिए आम जनता को और साथी जो हर्ताल की नाम पर उत्पात कर रहा है उन प उन पर बातचीत करने के लिए हमारे सायोगी जोड़े हैं भुपाल से प्रशांत कटारे और साथी दिल्ली से शंकर आनंद जोड़े हैं शंकर पहले आप बताए दिल्ली में जो बैठक हो रहे हैं उसको लेकर क्या आपडेट इस वक्त में उस बैठक में शामिल हैं और केंदरी ग्रीम सचीव के अगर बात करें तो उनके नित्रुत में तमाम प्रतिन इजियों से बाचीत किया जा रहा है और इसके साथ साथ जो तमाम जो मसलें उन मसलों पे विसाय से चर्चा की जारी है और इसके साथ ये बहुत सारे ऐसे मसलें हैं जिसको सोसल मीडिया पर ilब किया रहा है बहुत सारे जो नए कानून के तहत जो नए प्रावधान किये गे गये तो उस कानून को समझना बहतर होगा और बहुत सारे ऐसे जो अफवाओं का जो बाजार गर्म करने वाले जो लोग हैं बखायदा उन पर नज़र रखे जा रही है और खास तोर पर देखे एक सक्षिन की बारे हम जिक्र करना चाहेंगे जैसे एक जो अफवा है वो उसमें कहा जा रहा है सोसल मीडिया पैसी खबरे पहलाए गई कि अगर कोई हीट और रन का मामला करता है तो उसको कम से कम साथ साल का जो सजा हो सकता है लेकिन साथ साल की जो सजा है ये ऐसा कोई प्रावधार नहीं होता है सजा जब आप कोई ऐसे मामलों का अंजाम देता है तो कोट बाद में उस मामले पर फैसला करता है कि क्या वो हीट रन का मामला है या नहीं पहला चीज़ दूसरा क्या इस मामले में अधिकतम सजा होनी चाहिए या कम सजा भी दिया जा सकता है तो मतलब भ्रामक सदी ये है कि सबको लग रहा है ट्रक ड्राइवर्स को खासता और पर कि अगर हिटन रन में वो पकड़े गए तो उन्हें पकड़े जाते ही उन पर सीधा सासल की सजा उनको हो जाएगी शंकर एक और बात यहाँ पर समझने चाहूंगे जो बड़ा बयान आया है All India Motor Transport की ओर से की हर्ताल का आपवाहन हमारी ओर से किया ही नहीं गया उसको लेकर क्या इंपुट है बात वही मैं कहरा था कि बहुत सारे ऐसे हैं उन ऐसे लोग है जो जान बुझकर इस मामले को बड़ा बनाने की कोशिस करते हैं या गलत तरीके से तत्यों को पेश नामने रगा जाता है जिसके चलते ये मसला इतना बड़ा सा दिख रहा है तो उन तमाम मसलों को दूर करने के लिए जो अफवाएं या गलत फहिमी हैं उनको दूर करने का प्रयास किया जा रहा है मैं समझाना चाहता हूं कि कानून क्या है और करने का मामला होता है तो कई बार होता है कि डर के मारे ड्राइवर फरार हो जाते है चाहे वो बस वाला हो ट्रक वाला हो या कोई अन्यगार हो तो वहाँ पर ये कानून कहता है कि आप को नहीं मालूम है तो आप वहाँ से फरार हो लेकिन कई बार देखा जाता है कि ड्राइवर को इस बात की जानक मौकिसे फरार हो रहे हैं तो वैसे हालत में अगर आप हस्पताल पहुंचा थे हैं तो पहुंचा थे हो सकता है करने से लुगत क SARा करने से बेन अगर तो निश्व mówi करते हैं तो निशीन तौर तो समझने के सांझ मेरी मेई शारी इpent-ट्रार कि पेश किया जा रहा है तो उसको समझने की आउ सकता है यहां पर लोगों को भीड का हिस्सा नहीं बनना है तो इन तमाम मसलों पर जो एक विसार से चर्चा पर लेकि जारी है और चर्चा करने के दारान चर्चा बहुत जरूरी है तबी यह जो भ्रहम है वो दूर होगा प्रश बिल्कुल अफ़ाना दरowy दो मोचommen पर फोकस है और फोकस पहला यह कि जो जो डीलर्स हैं, असूसियिशन्स हैं, उनसे बाचीत करेंगे खास्ता हो नकाथ है उनसे बाचीत हो रहे हैं, ताकि कोई भी चीज बाथा ना आहे लगातार तृ तरीके से सप्लाई होती रहा लगला जो आती आवश्यक वस्तु हैं उनकी या फिर पैट्रोल की डीजल की या दूसरा फिर जो रसोई गैस की और दूसरी आवश्यक वस्तु हैं दूसरा जो मोर्चा है बाचीत का वो जो हर्ताली कर्मचारी हैं या अब माफ कीजिए का हर्ताली ड्राइवर हैं उनसे बाचीत करन मालक्यों या वहन मालिकों के उपर कौई नहीं है उनके उपर तो इस लिहास से हरताल उनकी नहीं बलकी ड्राइवर असेशünd हरताल कर रहे हैं और इस해 लिहास से ड्राइवर असीषिएशं से बाइचीMen की कोशिफ भी पह चुक् CS किवल मद्य प्रदेश का मसला नहीं है देश भर का मसला है देश भर में ये तस्वीर नज़र आ रहे हैं लेकिन अलग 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 अस्तर पर कोशिश हैं जारी हैं मामले को सुल जाने की मुख्य मंत्री उसी मद्य नज़र लगातार अफसरों के साथ बाचीत कर रहे है वी सी के जरिये बाचीत हो रही है और ये बाचीत का दौर एक नहीं बलकी लगातार बैक टू बैक चल रहा है अलग-अलग इस्तर पर चल रहा है अफसरों के साथ बाचीत हो रही है बहुत इसपस्ट निर्देश है कि भाई कहीं भी किसी भी सूरत में जो वाहन अजिकत नही की है इस्तिती तीन दिन से इसी तरह की बनी हुई है पैट्रोल पंप भीड लगी हुई है सबजिया महंगी हो गई है और जो दैने के रोजगार है दैने के दिंचर्या की चीजें हैं वो भी कहीं न कहीं प्रभावित होती दिख रहे हैं जिनकी कीमितें कहीं न कहीं दीरे-द बढ़ती जा रही है आज जो है शाम को हाई कोट का जैसे ही आदेश आया कि हरताल खत्म करवाने के लिए हर संभव प्रियास करें सरकार की तरफ से स्पष्टी करन दिया गया कि आज ही हरताल खत्म कराने के लिए पूरी बाचीत की जाएगी जो भी निड़ा होगा वो जनता क हित को ध्यान में रखते हुए फैसला लिया जाएगा उसके बाद जिला प्रिशासन की टीम शेहपरा इस्थित्र डिपो पहुंची पेट्रोलियम डिपो जहां पर हरताल करने वाले टेंकर चालको और ट्रांसपोर्टर्स के साथ में बाचीत की और ट्रांसपोर्टर्स पी वहन निरंतर जारी है पेट्रोल डीजल भी पेट्रोल पंपों में सप्लाई किया जा रहा है फिलहाल कलेक्टर का जो बयान आया है उसमें यही कहा गया है कि हमने अपनी तरफ से बाचीत की है और जो भी आवश्यक वस्तु हैं उनकी सप्लाई लगातार जारी है इस बात को सुनका इस से यह अंदाज लगाए जा सकते हैं कि आवश्यक वस्तु है तो मिलेगी लेकिन हरताल खत्म करने की अभी तक कहीं से कोई भी इस परश्ट जानकारी सामने नहीं आई जी बहुत शुक्रिया पवन आपका प्रशाज शंकर आप तीरों का ही शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए और जिस तरह से हरताल का असर देख्शनी को मिल रहा है हरताल को खत्म कराने के लिए कदम उठाए जारे हैं की जानकारी हम आपको दे रहे हैं अगर आपके पास तो आप 500 रुपे तक का ही पेट्रोल भरवा सकते हैं और अगर आपके पास 4 विलर है तो 1500 रुपे की लिमिट 4 विलर चालकों के लिए हैं कलेक्टर नहीं आदेश चारी कर दिये गए हैं जो पेट्रोल पंस पा लंबी-लंबी कतारे देखने को मिल रही है कि लोगों में होल लगी हुई है पेट्रोल फुल करवा देने की टैंक फुल करवा देने की और उससे जो बाकी लोग है उन्हें दिक्कत हो सकते हैं तो ऐसे में उसी को देखते हुए ये आदेश जारे कियेगा कलेक्टर की ओर से कि अगर आपके पास टू विलर है तो आप 500 रुपे तक का ही पेट्रोल भरवा सकते हैं उतनी ही लिमिट आपके लिए फिक्स की गई है और अगर आपके पास 4 विलर है तो आपके लिमिट रखी गई ह 1500 रुपे तकी हर किसी को ही पेट्रोल मिल सके ये नहीं कि कोई पेट्रोल का टैंक फुल करवा रहा है अपनी गारी को और किसी को पेट्रोल एक लीटर भी नहीं मिल पा रहा है इसी को देखते हुए ये कदम रतला में प्रशासन की ओर से उठाया गया है कलेक्टर ने याद जारी किये है तो चार पहिया वाहन के लिए 1500 की लिमिट है दो पहिये के लिए 500 की लिमिट है अलग-अलग लिमिट यहां पर लिमिट का सलाब रखा गया है